नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे देवगुरु बृहस्पति का प्रिय दिन बृहस्पतिवार, गुरुवार, और इस दिन जो केला है वो सबसे ज़्यादा चमत्कारी चीज़ होती है। तो ऐसे में सबसे पहले तो हम आपको बताना चाहेंगे, अगर आपके घर में, आपके जीवन में, वैवाहिक जीवन में पति पत्नी में झगड़े लड़ाइयाँ होते हैं तो ऐसे में आप केला मत खाइए। देखिएगा कुछ ही दिनों में आपका, आप दोनों के बीच झगड़े कम होने लगेंगे। और दूसरी बात, गुरुवार के दिन केला नहीं खाना चाहिए, चाहे आप फास्टिंग ही क्यों नहीं करते हैं, पर इस दिन केला मत खाइएगा। अब हम आपको आगे बताते हैं। देखिए, वैवाहिक जीवन और भाग्य का स्वामी देवगुरु बृहस्पति हैं। अब ऐसे में कुछ मान्यताएं हैं। किसी अनजान व्यक्ति से गुरुवार के दिन केले बिल्कुल भी मत लें और गुरुवार के दिन केले का दान किया जाता है अगर जीवन में परेशानी ज़्यादा हो तब। लेकिन आपका बृहस्पति कैसा है पहले ये देखना है। बिना मतलब के केले का दान बृहस्पतिवार के दिन मत कीजिएगा, नहीं तो आपका गुरु अगर मजबूत हुआ तो कमज़ोर हो जाएगा। तो जरा सोच समझकर, लेकिन हाँ एक बात जान लें, किसी से भी बृहस्पतिवार के दिन पीली वस्तु का दान मत लीजिए। कम से कम केला तो किसी से भी नहीं लीजिएगा, नहीं तो आपका गुरु गड़बड़ हो जाएगा। कोई भी व्यक्ति अगर दान करता है तो अपने बुरे प्रभाव से बचने के लिए जरा संभल के। और खासकर लोग क्या करते हैं, खाने पीने की चीज़ें घट गई, चलो पड़ोसी से ले लेते हैं। ऐसे में बृहस्पतिवार के दिन कम से कम हल्दी किसी से भी ना लें और ना ही दान करें। ये चीज़ें अगर घट गई है, ख़त्म हो गई है, आप मार्केट से खरीद लीजिए, लेकिन किसी से मत लीजिएगा। चलिए, जब आज, आज हम बता रहे हैं आपको बृहस्पतिवार के दिन क्या करें केले का उपाय कि जीवन में आप व्यापारी हो, आप जॉब करते हो, तमाम जगह पर आपका बृहस्पति यानी गुरु बृहस्पति मजबूत हो और धन आने लगे। तो सबसे पहले आपको दो केला लेना है। जब भी आप पूजा पाठ कीजिए, जोड़ा संख्या में केला अर्पित कीजिएगा, क्योंकि एक, तीन, पाँच की संख्या में केला नहीं अर्पित करना चाहिए। देखिए, पैसे कमाने के लिए हम बहुत मेहनत करते हैं। अब ऐसे में कुछ उपाय जो बृहस्पतिवार के दिन ही सिर्फ किए जाते हैं धन लाभ के लिए, तो गुरुवार के दिन सुबह सुबह उठकर सबसे पहले तो नहा लें। अब दो केला, जैसा हमने कहा जोड़े की संख्या में केला लेना है, ले लें। अब पीले रंग के केले लीजिएगा। अब दोनों केलों को एक ले लें और केला अभी अलग नहीं करना है, दोनों एक साथ ही रहेगा। अब एक पर कुमकुम की सहायता से स्वस्तिक बना दें और दूसरे केले पर अपना नाम लिखें। इसके बाद घर के मंदिर में एक मिट्टी का घी का दिया जलाइए। आप चाहें तो मिट्टी का दिया नहीं तो जनरल भी दिया जला सकते हैं और कुमकुम से ही अपना नाम लिखिएगा और एक पर स्वस्तिक लिखना है। अब इस दिए में आपको दो लौंग डालना है और लौंग पीछे की तरफ से डालिएगा कि लौंग जले नहीं, बल्कि घी में ही रहे, पड़ा हुआ रहे पीछे की ओर से। इसके बाद भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय इसका जप करें। और फिर आप चाहते हैं आपका प्रमोशन हो जाए, आपका व्यापार अच्छा चले, जो भी मनोकामना है आप भगवान विष्णु से कहें। अब सो जाए। अगले दिन यानी शुक्रवार के दिन उठिए। अब नहा धोकर घर के मंदिर में जो केला रखा हुआ है उठाइए। अब दोनों केलों को, केले को उठाकर आप अपने ऊपर से सात बार बार लें, सीधा या उल्टा उससे मतलब नहीं है। अब इन केलों को अलग कीजिए, हमने कहा था एक साथ ही लेना है दोनों केला। अब जिस केले पर आपने स्वस्तिक बनाया है उस केले को किसी गाय को या कोई भी जानवर को खिला दें और अपनी मनोकामना, अगर गाय मिल जाती तो अच्छी बात है, उनसे बोलें। और जो दूसरा केला है जिस पर आपने अपना नाम लिखा है, प्रसाद के रूप में खा लें और ये जो छिलका है कहीं भी पवित्र जगह रख दीजिएगा, कोई जानवर खा ले। करके देखें, आपको कम से कम पाँच गुरुवार तो जरूर ही कीजिए, आपको लाभ जल्द ही मिलने लगेगा। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।